हाँ तो दोस्तों, एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूं मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Tricky Man पर। तो गाइज आप सभी कॉलेज स्टूडेंट के लिए एक बहुत अच्छी अपडेट है। आईआईटी बॉम्बे की तरफ से फ्री समर फेलोशिप्स लॉन्च की जा रही हैं, जिसको आप लोग एज अ समर internship भी कर सकते हो। इन फेलोशिप में आप लोगों को बेनिफिट ये दिया जा रहा है कि आप लोगों को वो सारे बेनिफिट मिल रहे हैं जो कि एज अ इंटर्न मिलते हैं, यानी कि आप लोगों को आईआईटी बॉम्बे की फैकल्टीज के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, नई स्किल डेवलप करने का मौका मिल रहा है, और जो भी स्टूडेंट अच्छे से काम करते हैं उनके लिए यहाँ पे स्टाइपेंड भी आप लोगों को मिल सकता है, और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं जो आप लोगों को दिए जा रहे हैं। और सबसे मेजर बेनिफिट अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो आप लोगों को आईआईटी बॉम्बे के साथ फैकल्टीज के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, और आप चाहे किसी भी कॉलेज स्टूडेंट के हो, आप सभी लोग इस फेलोशिप का फायदा ले सकते हो। चाहे आप कोई भी डिग्री में इनरोल्ड हो, किसी भी ईयर में पढ़ रहे हो, आप सभी लोग एलिजिबल हो इस चीज के लिए। तो आज इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट डिटेल में देखेंगे कैसे आपको अप्लाई करना है, किन बातों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले इस फेलोशिप की नोटिफिकेशन लिंक्डइन पे भी आप चेकआउट कर सकते हो। फोर्स जो कि प्रोजेक्ट डेवलप किया गया है आईआईटी बॉम्बे ने, उनकी तरफ से ये नोटिफिकेशन दिया गया था यहाँ पे कुछ टाइम पहले कि IIT Bombay FOSS summer fellowships launch की जा रही है, जिसके लिए आप लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस वगैरह नहीं है, डायरेक्टली आप लोग को अप्लाई करना है। आपका सिलेक्शन होता है नहीं होता है वो भी आप लोग को ऑनलाइन ही बता दिया जाएगा। इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे। अगर आप लोग पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी आईआईटी बॉम्बे की फेलोशिप के बारे में बताने से पहले एक और अपडेट है मेरे पास उन बच्चों के लिए जो भर घर बैठ के नई स्किल सीखना चाहते हैं। अलग अलग अगर आप लोग स्किल सीखना चाहते हो तो आप लोगों के लिए skill academy by Testbook app की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है। आप लोगों को इस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है। आप लोग को इस ऐप का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस ऐप को जैसे ही आप लोग डाउनलोड करते हो, यहाँ पर आप लोगों के लिए कुछ मिनी कोर्सेज प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिससे आप लोग घर बैठ के अपनी स्किल्स डेवलप कर सकते हो। यहाँ पे अलग अलग स्किल बेस्ड कोर्सेज लॉन्च हुए हैं इनकी तरफ से, जैसे social media marketing, basic of JavaScript programming, email marketing, HTML and CSS for web development, SQL, Python programming, spoken English, Excel, इस टाइप के कोर्सेज आप लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। अलग अलग कोर्स की ड्यूरेशन हैं, अलग अलग कोर्स का कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पे जैसे हम लोग एक्सेल का कोर्स ओपन कर लेते हैं, एक चीज यहाँ पे ये सभी कोर्सेज आप लोग 99 प्राइस है, जिसपे मैं आपको एक कूपन कोड बताऊंगा जिस पर डिस्काउंट मिल रहा है आप लोगों को। यहाँ पे इन कोर्सेज में आप लोगों को जैसे एक्सेल का हम लोगों ने कोर्स लॉन्च किया है तो आप लोग को Excel, data analysis, data manipulation, data interpretation, इन सब के बारे में बताया जाएगा। कोर्स कंप्लीट होने पे आप लोग को सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन भी दिया जा रहा है। और अभी यहाँ पे लिमिटेड टाइम के लिए आप लोगों के लिए कूपन कोड मैं बता देता हूँ। यहाँ पे आपको कूपन कोड में ट्रिकी लिख देना है और अप्लाई करते हो आप लोग ट्रिकी, जो कि एक स्पेशल एक्सक्लूसिव कूपन कोड आप लोगों के लिए, तो आप लोग को एक्स्ट्रा 15% का instant Discount दिया जा रहा है। तो आप लोग इस चीज का फायदा ले सकते हो। लिमिटेड टाइम ऑफर है ये आप लोगों के लिए। कूपन कोड हर एक कोर्स में वैलिड है। तो यहाँ पे आप लोग कोई भी स्किल डेवलप करना चाहते हो तो ओनली 84 रुपीज में आप लोग स्किल डेवलप कर सकते हो, जो कि बहुत ही काफी किफायती हम लोग कह सकते हैं। तो इस चीज का फायदा आप लोग ले लीजिएगा। मैं दे दूंगा लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अब बात करते हैं जो बच्चे आईआईटी बॉम्बे की समर फेलोशिप करना चाहते हैं उनको क्या करना होगा। तो आप लोग अगर आईआईटी बॉम्बे की समर फेलोशिप करना चाहते हो उसका लिंक भी आप लोग को वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आप लोग फोर्स की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसको विजिट कर रहोगे तो यहाँ पे आप लोग को सारी डिटेल मिल जाएगी। FOSS invites application to FOSS summer fellowship 2023।
यहाँ पे ये जो फेलोशिप है आप लोग के लिए अप्रोक्सीमेटली टू मंथ्स तक चलने वाली है। यहाँ पे यानी कि टू मंथ्स तक आप लोग को internship करनी होगी। एक चीज मैं बता दूं, ये फेलोशिप जो है आप लोगों के लिए फुल टाइम और पार्ट टाइम है, यानी अगर आप फुल टाइम ज्वाइन करना चाहते हो एट आवर्स पर डे दे सकते हो तो भी ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपके पास तीन से चार घंटे तो आप लोग पार्ट टाइम में भी इस फेलोशिप को ज्वाइन कर सकते हो। एक चीज और, यहाँ पे अगर हम लोग एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी में अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हो, किसी भी ईयर में पढ़ रहे हो तो आप सभी लोग एलिजिबल हो। ये जो फेलोशिप है वो रिमोट है, यानी ऑनलाइन आप लोगों को ये फेलोशिप का फायदा लेना है। आपको आईआईटी बॉम्बे के कैंपस में जाने की जरूरत नहीं है, आप लोग अपने घर बैठ के इस फेलोशिप को कंप्लीट कर सकते हो। यहाँ पे आप लोगों को अलग-अलग प्रोजेक्ट्स दिए जाएंगे, उनके बेसिस पे आप लोगों को अलग-अलग फेलोशिप में पार्टिसिपेट करना होता है। आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सी फेलोशिप आप ज्वाइन करना चाहते हो। अगर हम लोग एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे इस फेलोशिप के लिए एनी कॉलेज स्टूडेंट एलिजिबल है, चाहे आप कोई भी डिग्री कर रहे हो, किसी भी स्टेज में हो, ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन आप लोग कर रहे हो, आप लोग यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो इनकी इस फेलोशिप को। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे लास्ट डेट रजिस्ट्रेशन की सेवन अप्रैल है। बाकी आप लोग को जो स्क्रीनिंग टास्क है वो आप 16 अप्रैल तक कंप्लीट कर सकते हो, यानी 6 से 7 8 9 दिन है आप लोगों के पास आराम से कंप्लीट करने के लिए। इवन 9-10 दिन से भी ज्यादा दिन है अभी तो आप लोगों के लिए आपको ये स्क्रीनिंग टास्क कंप्लीट करने के लिए। यहाँ पे इस फेलोशिप में आप लोगों को सिलेक्शन करवाने के लिए आप लोगों को एक स्क्रीनिंग टास्क दिया जाएगा, वो भी मैं आपको बता दूंगा किस तरीके का स्क्रीनिंग टास्क है। यहाँ पे आपको रिजल्ट अनाउंसमेंट जो होगा 24 अप्रैल तक हो जाएगा आप लोगों का, और सेवंथ ऑफ मे से आप लोगों का यहाँ पे कमेंसमेंट हो जाएगा इस फेलोशिप के बारे में। और उसके बाद आप लोगों की जो ये समर फेलोशिप है वो मिड जुलाई तक एंड भी हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको फायदा लेना है। समर में जो मोस्टली कॉलेजेस के ऑफ होते हैं उस टाइम पे आप लोगों को ये समर फेलोशिप कंप्लीट करनी है। अगर हम लोग रजिस्ट्रेशन की बात करें तो एक गूगल फॉर्म आप लोगों को दिया जाएगा, लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसको आपको फिल करना होगा, जो भी मैं आपको लास्ट में दिखा भी दूंगा किस तरीके से गूगल फॉर्म आपको फिल करना है। यहाँ पे आप लोगों को आपका जो टास्क है वो कंप्लीट करना होगा। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को जो भी रिव्यू किया जाएगा, टॉप सबमिशन जो भी स्टूडेंट्स होंगे उनको बता दिया जाएगा आप लोगों का सिलेक्शन किस तरीके से आपकी मेल आईडी पे ही आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। अगर हम स्क्रीनिंग टास्क की बात करें जो कि आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते टाइम बेसिकली कंप्लीट करना होता है, यहाँ पे आप लोगों के लिए अलग अलग टास्क दिए गए हैं। देखो ई सिम ऑन क्लाउड का प्रोजेक्ट है, ऑडियोनो ऑन क्लाउड का प्रोजेक्ट है, ई सिम का प्रोजेक्ट है, यहाँ पे ओसडेक का प्रोजेक्ट है, एस ओ यू एल का प्रोजेक्ट है, जी I S का प्रोजेक्ट है, कुछ टाइप के प्रोजेक्ट्स हैं जिनके बेसिस पे आप लोग यहाँ पे काम कर सकते हो। ये वेब लिंक्स हैं, इनमें प्रोजेक्ट की डिटेल आप लोग को मिल जाएगी। इनमें से जिस भी प्रोजेक्ट पे आप काम करना चाहते हो वो एक टास्क होगा, वो स्क्रीनिंग टास्क आप लोगों को कंप्लीट करना होगा इस फेलोशिप में सिलेक्शन करवाने के लिए। आप लोग का अगर मैं बेनिफिट की बात करूं, इस फेलोशिप में क्या-क्या बेनिफिट है, तो पहला और मेजर बेनिफिट जो मैंने आपको बताया था, आपको आईआईटी फैकल्टीज के साथ काम करने का मौका मिल रहा है। दूसरा, आप लोग को सर्टिफिकेट ऑफ फेलोशिप मिलेगा, यानी जिसको आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो। आईआईटी बॉम्बे का नाम ही एक रिज्यूमे में ऐड हो जाता है, वही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है।
तीसरा, यहाँ पे आपको रिकॉग्नाइजेशन मिलेगी, एफ ओ एस एस सी की वेबसाइट पे भी आपको बताया जाएगा। और सबसे एक और इंपॉर्टेंट बेनिफिट जो कि स्टूडेंट देखते हैं, इस फेलोशिप के एंड में आप लोगों को कुछ ऑनोरियम मिल सकता है, यानी कि आपको कुछ स्टाइपेंड भी मिल सकता है। यानी एज अ अगर आप अच्छा काम करते हो, आपके काम को देखते हुए यहाँ पे आपको स्टाइपेंड भी मिल सकता है, यानी अर्निंग भी आप लोगों की हो सकती है। प्लस यहाँ पे कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो आप लोग देख लीजिएगा। और जो प्रीवियस फेलोशिप में बच्चों ने किस टाइप के प्रोजेक्ट बनाए थे, उनका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे शेयर किया गया है, वो एक्सपीरियंस भी आप लोग ओपन करके देख सकते हो। यहाँ पे कौन किस किस बच्चे का कौन से कॉलेज से सिलेक्शन हुआ था, वो सारी डिटेल आप लोगों को मिल जाएगी। अगर हम बात करें आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है इस फेलोशिप के लिए, तो यहाँ पे जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, एक गूगल फॉर्म दिया गया आप लोगों को यार, इस गूगल फॉर्म को आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पे ये गूगल फॉर्म के सारी डिटेल आप लोगों को ऐड करनी होगी। डिटेल आप लोग थोड़ा ध्यान से ऐड करिएगा, क्योंकि बाद में आप लोग को जब सर्टिफिकेट वगैरह जनरेट होगा तो उसमें भी वही डिटेल आने वाली है। यहाँ पे नेम आपको ऐड करना है, ईमेल आईडी ऐड करनी है, आपका कॉन्टेक्ट नंबर जिससे आपसे कांटेक्ट किया जा सके अगर आपको इस फेलोशिप में सिलेक्शन होता है, आपकी मेल आईडी, उसके बाद आप लोगों को आपका जेंडर बताना है, उसके बाद आप लोग स्टूडेंट हो, फैकल्टीज हो, आपको कॉलेज का नाम देना है, एफिलिएटेड यूनिवर्सिटी बतानी है, उसके बाद कौन सी डिग्री आप लोग इस टाइम पे कर रहे हो, उसके बाद कौन सी स्ट्रीम से आप लोग कर रहे हो, जैसे बीटेक कर रहे हो तो बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रहे हो, एमबीए कर रहे हो तो एमबीए फाइनेंस से कर रहे हो। यहाँ पे सभी लोग सभी डिग्री एलिजिबल हैं, तो एक अच्छी चीज मैं कह सकता हूँ। कौन से ईयर में आप लोग इस टाइम पे हो, यहाँ पे ईमेल आईडी एचओडी की आपकी, उसके बाद यहाँ पे कंट्री का नेम बताना है, मोस्टली इंडिया से ही हमारी वीडियोस देखते हैं तो आप इंडिया से ही होंगे। उसके बाद कौन से प्रोजेक्ट पे आप काम करना चाहते हो, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही है, कौन सा प्रोजेक्ट आपको अच्छा लगता है जिसमें आप लोग ये फेलोशिप कंप्लीट करना चाहते हो। उसके बाद आप लोग को इस फेलोशिप के बारे में कहाँ से पता चला, अदर करके अगर आप लोग हमारी वीडियो के थ्रू बता रहे हो तो कर सकते हो यहाँ पे, बाकी आप अपने हिसाब से चेक कर लीजिएगा, कोई इशू नहीं उसमें। और आप लोग किस तरीके से पार्टिसिपेट करना चाहते हो फेलोशिप में, ये सबमिट कर देनी है डिटेल। उसके बाद कुछ टाइम बाद आप लोगों को स्क्रीनिंग टास्क भी मिल जाएगा, वो आप लोगों को कंप्लीट करना होगा। अगर आप लोग ये सारी चीजें कंप्लीट करते हो तो आप लोगों को इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्शन भी हो जाएगा और बाद में आप लोगों को आईआईटी बॉम्बे का सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपको फायदा उठाना है। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.